कि swell factor होता है क्या है या bucket fill factor क्या होता है। bucket fill factor, क्योंकि mining sirdar लेवल पे ऐसा हो सकता है कि प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन ना पूछे, bucket fill factor ही पूछ दे। तो बकेट, इसको सीधा सिंपल bucket fill factor को लिख सकते हैं क्या, actual volume of material inside the bucket, actual volume of material inside the bucket to the volume of bucket, या वॉल्यूम नहीं कैपेसिटी ऑफ बकेट, ठीक है ना, बकेट कैपेसिटी कि अगर 5 क्यूबिक मीटर बकेट कैपेसिटी है और bucket fill factor 0.8 है, bucket fill factor का यूनिट क्या होगा कोई बता दो? bucket fill factor का यूनिट क्या होगा? मीटर क्यूब होगा, टन होगा, मीटर क्यूब पर मिनट होगा? bucket fill factor का यूनिट क्या होगा? मीटर क्यूब होगा, टन होगा, टन पर क्यूबिक मीटर होगा, केजी होगा, क्या होगा? शाबाश, bucket fill factor पूछ रहे हैं यार। आप देखो bucket fill factor क्या हो रहा है, actual volume of material inside the bucket, ये भी क्यूबिक मीटर में रहेगा, कैपेसिटी ऑफ बकेट ये भी क्यूबिक मीटर में रहेगा, तो यूनिट लेस रहेगा ना, यूनिट लेस रहेगा ये bucket fill factor. तो सभी लोग यार तुम लोग गजब कर दिए हो, लेकिन क्यूबिक मीटर बोले हो। bucket fill factor कहीं देखे हो कि 0.8 क्यूबिक मीटर दिया हुआ है? वो तो हमें यूनिट लेस ही होता है ना, क्योंकि ऊपर और नीचे दोनों कट गया है। तो यहाँ पे क्या है कि बकेट कैपेसिटी 5 क्यूबिक मीटर है और bucket fill factor का 0.8 है, तो एक्चुअल वॉल्यूम ऑफ मटेरियल कितना लोड ले रहा है वो एक बार में 5 इंटू जीरो पॉइंट एट मतलब 4 क्यूबिक मीटर उसके अंदर एक्चुअल मटेरियल है। अगर कभी क्वेश्चन दे दे ऐसा कि बकेट कैपेसिटी 42 क्यूबिक मीटर है, Bucket capacity 42 cubic metre है, ठीक है ना। एक हाइड्रोलिक shovel है या इलेक्ट्रिकल रोप shovel है जिसका बकेट कैपेसिटी 42 क्यूबिक मीटर है। और जब उसमें हम लोग लोडिंग के लिए जब फेस में लगाए हुए हैं ना, जब लोडिंग के लिए फेस में लगाए हुए हैं, तो उस केस में जो एक्चुअल वॉल्यूम ऑफ मटेरियल है बकेट के अंदर, एक्चुअल वॉल्यूम ऑफ मटेरियल है बकेट के अंदर, वो मान लो आ रहा है 30 क्यूबिक मीटर, 30 क्यूबिक मीटर, 30 नहीं इसको 28 मान लेते हैं, ठीक है ना, काटने में इजी होगा, 28 क्यूबिक मीटर। तो उस केस में bucket fill factor क्या होगा, जो bucket fill factor होगा वो क्या लिखे हैं, actual volume of material inside the bucket. Actual volume कितना है, एक्चुअल में कितना आ रहा है, 28 क्यूबिक मीटर, ठीक है ना। और बकेट कैपेसिटी कितना था ओरिजिनल में, 42 था, तो चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस चौदह तिया बयालीस, मतलब जीरो पॉइंट सिक्स सेवन इसका bucket fill factor है, zero point six seven bucket fill factor है। तो ये bucket fill factor होता है। अब bucket fill factor पूछता है कि किस केस में bucket fill factor ज्यादा होगा, मतलब bucket fill factor ज्यादा होगा तो ये बताओ, bucket fill factor हम बोल रहे हैं ज्यादा होगा, तो बकेट के अंदर जो मटेरियल आएगा वो ज्यादा आएगा या कम आएगा? कि बक, एक bucket fill factor 0.8 है, एक bucket fill factor 0.9 है, एक bucket fill factor 0.95 है, और सभी के केस में हम दे दे रहे हैं कि बकेट कैपेसिटी जो है, बकेट कैपेसिटी 5 क्यूबिक मीटर है, बकेट कैपेसिटी सभी केस में 5 क्यूबिक मीटर है, तो किस केस में ज्यादा मटेरियल आ रहा है बकेट के अंदर, actual volume of material inside the bucket किस केस में आएगा, ए बी सी 0.95 के केस में, ठीक है ना, क्योंकि बकेट कैपेसिटी हम सेम रखे हुए हैं और धीरे धीरे क्या हो रहा है, उसका bucket fill factor बढ़ते जा रहा है, मतलब actual volume of material inside the bucket बढ़ते जा रहा है। तो ये ध्यान रखना, जब बोल्डर रहेगा और जब बहुत क्रश्ड मटेरियल रहेगा, चूर चूर वाला माल रहेगा, तो जब चूर चूर वाला माल रहेगा तो उस केस में हम लोग का bucket fill factor ज्यादा होगा या कम होगा? जब चूरा वाला एकदम पूरा क्रश्ड माल रहेगा और एक बोल्डर वाला रहेगा, तो किस केस में हम लोग का bucket fill factor ज्यादा होगा, क्रश्ड वाले के केस में या बोल्डर वाले के केस में? क्रश्ड में ज्यादा होगा, ठीक है ना, क्रश वाले मटेरियल में bucket fill factor ज्यादा होगा, क्योंकि उस केस में क्या रहेगा, जो बकेट रहेगा वो एकदम पूरा भरा हुआ रहेगा अच्छे से, और जहां बोल्डर आ गया तो क्या रहेगा, एक बोल्डर इतना जगह खा लेगा, दूसरा बोल्डर इतना, तो बीच वाला जगह बच जाता है, गैप बच जाता है, ठीक है ना।
तो ये चीज, तो यही bucket fill factor यही है। अब एक हम बताते हैं swell factor, ठीक है ना। swell factor में कंफ्यूजन क्यों हो जाता है बहुत लोगों को, swell factor क्या होता है? तो swell factor हम लोग ये जानते हैं, हम लोग अपना जो भी टर्मोलॉजी माइनिंग में यूज करते हैं, broken volume by in situ volume, ठीक है, कि ये एक बेंच है, ठीक है, ये बेंच है। अभी क्या है, ये बेंच का जो मटेरियल है अभी इसको ब्लास्टिंग नहीं किए हैं, अभी ब्लास्टिंग नहीं किए हैं, ठीक है ना। तो इस केस में इसका जो वॉल्यूम है, देखो ये ध्यान रखना, डेंसिटी बराबर मास बाय वॉल्यूम होता है, ठीक है ना, डेंसिटी बराबर मास बाय वॉल्यूम होता है। जब है कि इसको ब्लास्टिंग नहीं किए हैं तो इसका वॉल्यूम कुछ है, ठीक है ना, वॉल्यूम इसका एक्स है, इसका मास क्या है, मास भी फिक्स्ड है, मास भी मान लो इसका मास एम है, ठीक है ना, वॉल्यूम एक्स है, मास एम है। और जब इसको ब्लास्टिंग कर दिए, इसको ब्लास्टिंग कर दिए तो उस केस में क्या हुआ है, मास तो सेम रहेगा ना, मास तो नहीं बढ़ जाएगा, मास क्या होगा, मास नहीं बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ जाएगा, क्योंकि ब्लास्टिंग कारण क्या हुआ है, उसमें स्वेल, स्वेलिंग हो गया, इस कारण क्या हो गया, वॉल्यूम बढ़ गया है। तो ब्रोकन वॉल्यूम क्या है, मान लो अगर स्टार्टिंग में वॉल्यूम 100 क्यूबिक मीटर का था, ठीक है ना, जब ब्लास्टिंग किए हैं तो वॉल्यूम क्या हो गया है, 120 क्यूबिक मीटर हो गया है। तो उस केस में swell factor क्या होगा, 120 डिवाइड बाय 100, मतलब 1.2। अगर पूछता है कितना परसेंट से वॉल्यूम में इंक्रीमेंट हुआ है, कितना परसेंट से वॉल्यूम में इंक्रीमेंट हुआ है, तो कितना से हो जाएगा कि फाइनल वॉल्यूम 120 था, इनिशियल वॉल्यूम 100 था, डिवाइड बाय इनिशियल वॉल्यूम, मतलब कितना कट उठ के क्या आएगा, हमको लग रहा है 20 डिवाइड बाय 100, परसेंटेज पूछ रहा है तो 100 से मल्टीप्लाई करना होगा, मतलब कितना हो गया, 20% से इंक्रीज कर गया, 20% से इंक्रीज कर गया। तो सिंपल सीधा ऐसा दे सकता है एग्जाम में क्वेश्चन कि परसेंटेज मतलब जो swell factor है ना 1.5 है, तो मतलब मेरा कितना परसेंटेज से इंक्रीज हो गया है वॉल्यूम। अगर swell factor, अभी क्या था कि swell factor 1.2 है तो 20% से इंक्रीज कर गया है, swell factor 1.3 आएगा तो 30% से इंक्रीज हो जाएगा। अगर swell factor 1.5 है तो मेरा वॉल्यूम कितने परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा, 50% से इंक्रीज हो जाएगा।